Hello friends, I am Asmit Pandey and welcome to Sk ka gyaan. तो दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए थे जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान से जुड़े हुए, जो कि लेखपाल की जो वैकेंसी आई है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। तो आज के इस वीडियो में हम GS important question part two discuss करने वाले हैं। तो दोस्तों, बिना किसी फालतू बात के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम गवाए, लेट्स स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा पहला प्रश्न है और हमारी स्लाइड का इक्कीसवां प्रश्न है वो है who discovered the principle of law of floating, यानी तैरने के सिद्धांत की खोज किसने की थी। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो लॉ ऑफ फ्लोटिंग है यानी जो तैरने का सिद्धांत है वो हमें बताया था आर्किमिडीज़ ने। इसका एक आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल होता है। आर्किमिडीज़, अ, जो प्रिंसिपल होता है यानी कि आर्किमिडीज़ का जो सिद्धांत है वो ये है कि जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को पानी में डालते हैं तो उसका वेट जो होता है वो हल्का हो जाता है। हम ज़्यादा इसके बारे में नहीं जानेंगे क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, अ, आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल को कवर करने का प्रयास करेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है goitre excessive growth of thyroid gland causes by the deficiency of, यानी गोइटर ग्रंथि की अत्यधिक वृद्धि किसकी कमी के कारण होती है। तो, अ, हमको पता है कि जब गोइटर जो बीमारी होती है, जो गो-, जो गोइटर हमारा ग्लैंड होता है वो जब आयोडीन की हमारे शरीर में कमी हो जाती है तो ये गले में ग्लैंड, अ, होती है हमारी, ये जो गोइटर होता है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। तो आयोडीन की कमी से ये होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, आयोडीन। आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों वो है साइटोलॉजी is, यानी साइटोलॉजी है। तो जो साइटोलॉजी होता है दोस्तों ये होता है स्टडी ऑफ सेल्स। क्या होता है? Study of cells. जो साइटोलॉजी होता है वो होता है कोशिकाओं का अध्ययन, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है the disease athlete foot is caused by, रोग जो है हमारा एथलीट फुट ये किसके कारण होता है? तो ये जो रोग होता है एथलीट फुट ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। दोस्तों, जैसे कभी-कभी हम, अ, गीले पैर में सॉक्स को पहन लेते हैं, मोजों को पहन लेते हैं, तो, अ, कभी-कभी ये गीले मोजों को पहनने के कारण हो जाता है ये एथलीट फुट बीमारी। तो जो प्रोटोजोआ होते हैं, प्रोटोजोन्स होते हैं, वो वहाँ पर अटैक कर देते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी, प्रोटोजोआ। तो फ्रेंड, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ब्लड is an, यानी रक्त है एक। रक्त क्या है दोस्तों? जो हमारा रक्त होता है, ब्लड होता है, ये पूरे बॉडी में, बॉडी में दोस्तों कनेक्शन के लिए जाना जाता है। तो ये ऑब्वियसली एक कनेक्टिव टिश्यू होगा। ब्लड के साथ साथ हमारा जो लिम्फ होता है, ठीक है, लिम्फ जो होता है, हम कह सकते हैं जो बोन्स होती हैं, मसल्स होती हैं, बोन्स में स्पेशली लिगामेंट्स, टेंडन्स, आपने सब पढ़ा होगा। तो ये स्पेशली हमारी आती हैं किसमें? कनेक्टिव टिश्यूज़ में, ठीक है। तो एक कनेक्टिव टिश्यू इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि संयोजी उत्तक। आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Which part of animal cell is called power house? जी हाँ, जंतु कोशिका के किस हिस्से को पावर हाउस कहा जाता है? ठीक है, तो जब हम सेल ऑर्गेनेल टॉपिक को पढ़ते हैं तो इसमें हमारा आता है माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है, इसे हम power house of the cell कहते हैं, क्योंकि इसमें एनर्जी करेंसी होती है। एनर्जी की जो करेंसी होती है आ, आ, हम इसको कहते हैं एटीपी। क्या कहते हैं दोस्तों? एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। इतनी सारी जानकारी आपको मिल रही है तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, माइटोकॉन्ड्रिया। जो power house of the cell होता है उसे हम माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइए देखते हैं। ये क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन ए को कहाँ संग्रहित किया जाता है? In human body vitamin A is stored in. तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो विटामिन ए होता है ह्यूमन बॉडी में, ये संग्रहित होता है लीवर में, यानी जिगर में ये संग्रहित होता है। ठीक है, तो विटामिन ए। और दोस्तों एक और इन्फॉर्मेशन आ रही है कि विटामिन ए की कमी से एक बीमारी होती है, उसे हम कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस। इसे इसे भी आप ध्यान में रख लीजिए। विटामिन ए की कमी से एक बीमारी होती है नाइट ब्लाइंडनेस, जिसे हम हिंदी में रतौंधी भी कहते हैं। ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए की डिफिशियंसी से होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है who propounded the theory of evolution, यानी विकास के सिद्धांत को किसने प्रेरित किया था। बहुत ही फेमस एवोल्यूशन है, बहुत ही फेमस सिद्धांत है दोस्तों। तो डार्विन्स एवोल्यूशन, डार्विन्स एवोल्यूशन का नाम आता है डार्विन्स एवोल्यूशन। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डार्विन बी। तो फ्रेंड जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है flowerless plants are termed as, यानी पुष्प रहित पौधे होते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों, पुष्प रहित पौधे होते हैं हमारे क्रिप्टोगोम्स। ठीक है, क्रिप्टोगोम्स हमारे क्रिप्टोगैम्स जो होते हैं ये फ्लावरलेस प्लांट्स होते हैं। ठीक है, फ्लावरलेस प्लांट्स हमारे ये होते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो हमारा नेक्स्ट प्रश्न है वो है which of the following has the highest resistivity, इनमें से उच्चतम प्रतिरोधकता, ठीक है, होती है किसकी। तो यहाँ पर हमें दिया गया कार्बन, कॉन्स्टेंटन, नाइक्रोम, जर्मेनियम। तो कार्बन की हाईएस्ट नहीं होती है, होती है लेकिन नॉर्मल होती है कॉन्स्टेंटन, नाइक्रोम के लिए। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी, जर्मेनियम। जो जर्मेनियम होता है इसकी रेजिस्टिविटी ज़्यादा होती है इन तीन के कंपैरिजन में। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी, जर्मेनियम। आगे बढ़ते हैं, जो हमारा नेक्स्ट प्रश्न है वो है मानव मस्तिष्क का भार लगभग कितना होता है। तो ये दोस्तों लगभग कहा जाता है 1.5 केजी। ठीक है, 1.5 केजी कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर मुझे यहाँ पर लग रहा है 1.46 केजी, क्योंकि सबसे पास इसका यही है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है द बर्नौलीज थ्योरम, यानी जो बर्नौली का प्रमेय है वो क्या है, ये एक ऊर्जा संरक्षण का थ्योरम है। इसमें हम किस दिन डिटेल से बात करेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ई, ऊर्जा संरक्षण, एनर्जी कंजर्वेशन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है which one of the following colour has maximum energy, यानी निम्नलिखित में से कौन सा रंग सबसे ज़्यादा ऊर्जा रखता है? तो वॉयलेट लाइट जो होती है दोस्तों, आपने सुना होगा विबग्योर का नाम, विबग्योर यानी रे-, रेनबो में जो हमारे कलर्स होते हैं विबग्योर, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले वी आ रहा है, वी मतलब वॉयलेट, तो यहाँ से हम जोड़ सकते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए वॉयलेट लाइट। आगे बढ़ते हैं हम, next solar radiation is measured by, यानी सौर विकिरण किसके द्वारा मापा जाता है? तो बैरोमीटर होता है, इसके लिए सीधा सीधा सा क्वेश्चन है, सीधा आंसर है, ठीक है, सी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, एक्सरेज वॉज इन्वेंटेड बाय, यानी एक्सरे का आविष्कार किया गया था किसके द्वारा? तो इसमें दोस्तों एक्सरे के आविष्कार में जो नाम आता है वो है Roentgen, William Roentgen, Roentgen, sorry William Roentgen, Roentgen का नाम आता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी रॉयंटगन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, who developed the atom bomb, atom bomb की खोज किसने की थी? तो दोस्तों एटम बॉम्ब की खोज में जो नाम आता है वो है J Robert Oppenheimer, J Robert Oppenheimer ये आता है नाम, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो आविष्कारक के नाम है इसे थोड़ा ध्यान से आप देखिएगा। नेक्स्ट है who, who developed the missile, यानी मिसाइल किसने विकसित की सबसे पहले, ठीक है। तो भारत में तो ए पी जे अब्दुल कलाम साहब का नाम आता है, लेकिन ये वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में हमसे पूछा जा रहा है, वर्ल्ड के कंटेक्स्ट में, तो इसका जो करेक्ट आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से होना चाहिए ए वर्नर वॉन ब्राउन, ठीक है, इनका नाम आता है ए, इसका करेक्ट आंसर होगा। तो फ्रेंड चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है who develop the hydrogen bomb, यानी हाइड्रोजन बॉम्ब का जो आविष्कार था या किसने इसे विकसित किया था। तो दोस्तों हाइड्रोजन बॉम्ब को विकसित करने में जिस व्यक्ति का नाम आता है वो है, वो है ऑप्शन नंबर सी, जो कि है एडवर्ड टेलर। टेलर साहब ने इसे विकसित किया था, किसे? हाइड्रोजन बॉम्ब को। याद रखना है एकदम आसानी से, एडवर्ड टेलर हाइड्रोजन बॉम्ब। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है who was the inventor of scooter, scooter, ठीक है, स्कूटर, ठीक है, स्कूटर का आविष्कार किसने किया था? तो स्कूटर का आविष्कार जिसने किया था, तो स्कूटर में देखिए क्या आ रहा है, टर, ठीक है, टर टर टर, और जो इसका आविष्कारक है उसके नाम में भी आता है टर, तो इसका, इसका जो आंसर क्या होगा वो होगा डी विम आउबोटर, ठीक है, विम आउबोटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्कूटर का आविष्कार में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following has lowest resistivity, highest हमको ये बताना था जो कि था जर्मेनियम, अब इसमें हमें लोएस्ट बताना है, तो सिलिकॉन, सिल्वर, नाइक्रोम, इबोनाइट, इसका करेक्ट आंसर होगा बी सिल्वर दोस्तों, लोएस्ट इसमें से मुझे देखने में लग रहा है, ठीक, सिल्वर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो है the yellow, the yellow colour of urine is due to presence of, यानी मूत्र के पीले रंग का होना किसकी उपस्थिति से होता है? तो ये दोस्तों यूरिन में हमारा एक यूरोक्रोम, यूरोक्रोम पिगमेंट पाया जाता है, तो इसी की वजह से जो यूरिन होता है वो पीला हो जाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा डी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीसवां क्वेश्चन कि the nitrogenous waste of human being is, यानी मानवों में अपशिष्ट पदार्थ है, ये क्या है? ये दोस्तों यूरिया है, बी, जो नाइट्रोजनस वेस्ट होता है हमारा यूरिया वो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है in human body total bones are, मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां, कुल कितनी अस्थियां होती हैं? बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों, बच्चों वाला, 206 आपने पढ़ा होगा, 206 हड्डियाँ होती हैं मानव शरीर में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many muscles are found in our body. हमारे शरीर में, मानव शरीर में कुल कितनी पेशियाँ, मांसपेशियाँ यहाँ पर होगा, मांसपेशियाँ पाई जाती हैं। तो दोस्तों जो मांसपेशियाँ होती हैं वो एक्चुअली छः सौ छप्पन हैं, और अगर हम सभी छोटे मसल्स को भी जोड़ लें तो ये लगभग जुड़ के हो जाती है लगभग सात सौ, सात सौ। तो ऑप्शन में हमें अगर सात सौ दिया हो तो हम सात सौ पर ही टिक लगाएंगे अगर टोटल पूछेगा, लेकिन यहाँ पर मुझे सात सौ कहीं भी नहीं आ रहा है तो मैं इसमें आसानी से ऑप्शन नंबर बी छः सौ छप्पन को लगा दूंगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट प्रश्न है वो है endocrinology is a branch of science it study relate to, यानी जो एडोनोलॉजी विज्ञान की शाखा है इससे संबंधित अध्ययन है। तो ये स्टडी ऑफ ग्लैंड्स को एक्चुअली कहते हैं। जो एंडोक्रिनोलॉजी यहाँ पर दिया गया एंडोक्रिनोलॉजी, ये स्टडी ऑफ ग्लैंड्स को ही कहा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। ये यहाँ पर the number of teeth which are replaced in man are, यानी मानव शरीर में कितने दांत अस्थायी होते हैं, which are replaced in man are, यानी रिप्लेस्ड का मतलब हमसे कहा जा रहा है कि वो मिल्क टीथ से परमानेंट टीथ में चेंज होते हैं। Replaced, which are replaced in man, जो कि अस्थायी होते हैं, यानी स्थायी नहीं होते हैं, एक बार टूट के दोबारा जमते हैं। तो मानव शरीर में चार प्रकार के दांत होते हैं, incisor, canine, molar, premolar. Incisor, canine, premolar, molar, ठीक है। तो इंसीजर, कैनाइन और प्रीमोलर जो होता है दोस्तों, ये हमारा अस्थायी माना जाता है, ये मिल्क टीथ से टूटा है। तो इनकी जो टोटल संख्या होती है वो होती है बीस, और जो, जो मोलर्स होते हैं उनकी जो संख्या होती है वो होती है बारह। तो इसका जो करेक्ट आंसर अस्थायी हमसे पूछा गया तो बी होगा बीस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम। The total number of ear, ear bones is, जो हमारे ईयर्स में, कर्ण में हड्डियों की कुल संख्या, अस्थियों की कुल संख्या कितनी है? तो टोटल हमसे पूछा है दोनों कान का, ध्यान रखना है। तो एक कान में तीन होती है, दो कान में हो जाएगा हमारा कितना बताइए, छः, थ्री टू जा सिक्स, सी सिक्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम फटाक से। Study of liver is called, तो लीवर का जो, लीवर का जो अध्ययन होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो लीवर का एक और नाम भी होता है दोस्तों, लीवर का एक नाम होता है हेपेटिक। क्या होता है? हेपेटिक। तो हेपेटिक से क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, हेपेटोलॉजी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हेपेटिक नाम से, याद रखना है इसका नाम भी हेपेटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, उनचासवें क्वेश्चन की तरफ, जो कि how many pairs of ribs are there in human body, मानव शरीर में कुल, अ, कुल कितने जोड़ी पसलियाँ होती हैं? तो टोटल दोस्तों चौबीस होती हैं और एक पेयर में माना जाता है दो, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा चौबीस अपॉन टू यानी कितना हो जाएगा दोस्तों बारह, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बारह पेयर्स ऑफ रिब्स, बारह पेयर्स ऑफ पसलियाँ होती हैं मानव शरीर में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Plant, plant cell wall is made up of, यानी जो प्लांट का अपने जो प्लांट सेल में जो हमारी सेल वॉल होती है, यानी पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? प्लांट सेल वॉल जो बनी होती है दोस्तों सेल्यूलोज, देखिए सेल सेल मिल रहा है, सेल्यूलोज की बनी होती है सेल वॉल। ये एनिमल सेल में नहीं पाई जाती, केवल प्लांट सेल में ही ये पाई जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा 50 क्वेश्चन, हमने कहा था आज हम 50 क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पर हमारा खत्म हो चुका है 50 क्वेश्चन। और दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ऐसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए, इंटरेस्टिंग प्रश्नों के लिए please share, subscribe and like. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then stay tuned. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।